नमस्कार दोस्तों, Market at 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। तो सबसे पहले अगर हम आज के डाटा की बात करें तो यहाँ पे निफ्टी का डाटा देख लेते हैं कि कैसा दिख रहा है। यहाँ पे क्या मार्केट साइडवेज रहेगा या फिर दोबारा से यहाँ पे अप ट्रेंड में जाने की कोशिश करेगा। तो सबसे पहले देखो 17,300 की जो पुट है यहाँ पे आपको 33.7 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है पुट साइड पे। कॉल साइड पे बात करें तो 22.6 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि 17,300 आपके लिए एक सपोर्ट का काम कर सकता है आज के दिन में। ऊपर बढ़ते हैं तो 17,400 पे आपको दिख रहा है पुट साइड पे 24 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है और वहीं अगर कॉल साइड पे बात करें तो 43.2 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि 17,400 पे पुट राइटर्स हैं। इसका मतलब क्या है, मार्केट बार बार नीचे से सपोर्ट लेता रहेगा अगर मार्केट में सेलिंग आती है। तो अगर हम चार्ट पे अंडरस्टैंड करते हैं निफ्टी के, तो देखो निफ्टी का ये चार्ट है, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि एक गैप अप ओपनिंग हुई थी और गैप अप ओपनिंग के बाद ये जो गैप है इसको फिल करने की कोशिश कर रहा है निफ्टी। तो 17,340 तक निफ्टी आ सकता है, बट यहाँ पे मैं शॉर्ट करने की सलाह बिल्कुल नहीं दूंगा क्योंकि ऑलरेडी इसने 17,350 का लो बना चुका है। तो यहाँ पे अगर प्राइस एक्शन की बात करें तो प्राइस एक्शन थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ से इसने एक मूव किया, फिर एक रिकवरी आई और फिर मूव किया है और हो सकता है ये दोबारा ये इसी लेवल से करीब 17,380-85 के लेवल से एक और लो बना दे। उस लो का जो टारगेट होगा वो 17,340 होगा, लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट की बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा क्योंकि ऊपर के लेवल पे ओपन इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ा हुआ है तो बाउंस बैक भी बहुत तेज़ी से आ सकता है और आप ट्रैप हो सकते हो क्योंकि अल्टीमेटली अगर देखा जाए तो मार्केट का जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव है। इसीलिए यहाँ पे मैं शॉर्ट की सलाह आपको बिल्कुल नहीं दूंगा। यहाँ पे आप सिर्फ इस चीज़ पे नोटिस रखिए कि 17,300 के आसपास मार्केट कैसा बिहेव करता है, तो यहाँ से एक बाउंस बैक हो सकता है सेकंड हाफ में आपने को देखने को मिले, जैसा कि आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिला था। आप देख सकते हो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी ने एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई और फिर आपको 11:30 बजे के बाद एक रिकवरी आती हुई दिखाई, फिर आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखाई और फिर रिकवरी होती हुई देखने को मिली। तो ऐसा ही सेम ट्रेडिंग सेशन आज का भी हो सकता है क्योंकि 17,400 पे काफ़ी अच्छी पुट राइटिंग हो रही है और हम उसके नीचे ट्रेड कर रहे हैं, तो सेकंड हाफ में हो सकता है आपको एक रिकवरी देखने को मिले। इसीलिए यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट करने की सलाह बिल्कुल नहीं दूंगा क्योंकि अगर रिकवरी आएगी तो आप फंस सकते हो। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी स्टिल बेरिश ही लग रहा है। ये जो लेवल था, मैंने कल के ट्रेडिंग जो परसों वीडियो डाला था उसमें मैंने आपको बताया था कि अगर ये इस चैनल के अंदर खुल के 36,800 को पार करता है तो फिर आप बाय कर सकते हो। इसने एक गैप अप ओपनिंग दिखाई और विद इन 3 to 4 minutes में ये 36,800 के नीचे ही ट्रेड करने लग गया। अब इंपॉर्टेंट लेवल है 36,500, अगर ये ब्रेक होता है तो फिर 100 से 150 पॉइंट का और मूवमेंट आपको डाउन साइड देखने को मिल सकता है। अदरवाइज़ ये इसी लेवल पे सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा जो कि है आपका 36,550 से लेकर 36,500 का लेवल। और यहाँ से अगर कोई बाउंस बैक आता है तो वो 36,750 36,800 तक का ही आ सकता है यहाँ पे। तो नज़र रखो, आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है यहाँ पे रिवर्सल की या कोई भी बाउंस बैक की, तो आप यहाँ पे बाय करके भी काम कर सकते हो। और अगर आपको शॉर्ट ही करना है तो आप थोड़ा सा बाउंस बैक का वेट करो, फिर अगर दोबारा मार्केट नीचे आता है तब आप शॉर्ट कर सकते हो। इस लेवल पे शॉर्ट करने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो टारगेट है वो बहुत छोटा है, 15 से 20 पॉइंट का टारगेट है। अल्टीमेटली दिख रहा है कि मार्केट थोड़ा सा साइडवेज या थोड़ा सा स्लो मूवमेंट कर रहा है, तो इस मूवमेंट में आपको फंसना नहीं है, थोड़ा सा ध्यान से ही काम काज करना है आपको। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ग्लोबल मार्केट में बात करें तो डाउ फ्यूचर फ्लैट ही कामकाज कर रहा है। वैसे आज डाउ जोन्स की छुट्टी है तो वो छुट्टी मना रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा मार्केट भी थोड़ा सा साइडवेज ही रह सकता है। यहाँ पे हो सकता है 17,400 और 17,340 के बीच में ही या 17,300 के बीच में ही निफ्टी ट्रेड करता हुआ दिखाई दे। और बैंक निफ्टी की बात करें तो 36,750 से लेके 36,500 के बीच में ही ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो सेकंड हाफ में कोई ज़्यादा बड़ा पॉजिटिव मूवमेंट या नेगेटिव मूवमेंट फ़िलहाल कुछ एक्सपेक्टेशंस नहीं दिख रही है, ऑप्शन चेन डाटा के हिसाब से भी और चार्ट के हिसाब से भी। चार्ट पे भी जब भी ये 36,500 को ब्रेक करता है तो जाके आप 100 से 150 पॉइंट का मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ पे। सेम चीज़ निफ्टी अगर ये 17,300 को ब्रेक करता है तो फिर आपको एक 60 से 70 पॉइंट का यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिल सकता है फर्दर यहाँ पे। अदरवाइज ये इसी रेंज को ही प्ले आउट करता रहेगा। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसा दिन लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।